Hello friends, welcome back to our YouTube channel The Teachers'Guide. और आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं TGT English KVS के लिए Detailed syllabus की एंड सिलेबस का एक डिटेल्ड एनालिसिस रहेगा। Topic बाय topic हम चीज़ों को समझेंगे। उसके साथ ही एक छोटा सा टाइम टेबल है जिसको हम अपने चैनल पर जो है अप्लाई करने वाले हैं और डेली आपको एक वीडियोस ट्यूटोरियल मिलेगा और हम अपने पेपर को, अपने सिलेबस को प्रॉपर डिवाइड करके पढ़ेंगे। सो आपको डेली नौ बजे एक वीडियो मिलेगा जो कि आपके जनरल पेपर पर रहेगा। जनरल पेपर मींस रिलेटेड अभी आप समझ जाएंगे, क्योंकि अभी इस वीडियो में हम आपको सिलेबस डिस्कशन ही करेंगे, तो उससे क्लियर हो जाएगा जनरल पेपर में कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे। सेम वन थिंग मोर कि आपको उसी topic पर उसी दिन जो है दोपहर में बारह बजे जो है क्विज देखने को मिलेगा, जो आपकी हेल्प करेगा इस topic को और बेहतर करने में, है ना। जो आपने पढ़ा है उसी के लिए एक छोटा सा क्विज़ भी रहेगा। Now quiz कहाँ होगा, तो ऑब्वियसली क्विज़ हम टेलीग्राम चैनल पर लाएंगे। सो टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। यदि अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ उसको भी ज्वाइन कर लें, और यदि इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो इसको भी सब्सक्राइब कर लें, जहाँ पर के specially TGT English, KVS TGT English के लिए प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा रहेगा। बाकी जितने भी तरह के KVS exam है उसके लिए पेडागोजी का पेपर तो सभी को कॉमन है, सो आप उसके लिए भी यहाँ पर जुड़ सकते हैं। Now next यदि बात करते हैं, सो हमारा जो सब्जेक्टिव पेपर है इंग्लिश, उसके लिए भी हम तैयारी करेंगे। डेली वन ट्यूटोरियल उस पर भी लेकर आएंगे जो शाम को सात बजे रहेगा। लगभग डेढ़ घंटे बाद हम उसी topic पर अलग-अलग तरह के Quizzes, क्विज लाएंगे जिसमें इसी पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस ठीक से हो सके। सो ये अभी हमारा डेली का शेड्यूल रहेगा, बहुत शॉर्ट है, धीरे-धीरे हम इसको इंक्रीज़ करेंगे और आपको सेल्फ स्टडी पर भी ध्यान देना है। चलिए अब बात करते हैं हमारे सिलेबस के डिटेल्ड एनालिसिस पर, जिसमें हमें topic बाय topic देखना है कि हमें ओवरऑल पढ़ना क्या है हमारे सिलेबस में। Okay, so let's start the video. So, uh, ये हमारा छोटा सा एग्ज़ाम पैटर्न जो हम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके हैं कि हमारा जो total number of, uh, question paper रहेगा वन एट्टी मार्क्स का रहेगा, सारे एम सी क्यूज़ रहेंगे और ड्यूरेशन भी लगभग हमारा इतना रहेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है, अ, तीन घंटे का है ना, वन एट्टी मिनट्स मीन्स तीन घंटे का हमारा ड्यूरेशन रहेगा। और यदि बात करें यहाँ पर अलग-अलग सेक्शन में ना, यहाँ पर अब देखिए पार्ट वन, वन, टू एंड थ्री, ये तीनों जो सेक्शन हैं इसको हम मिलाएंगे अपने पेपर वन में, या इसको हम एक कैटेगरी में अलग बना के पढ़ेंगे और दूसरा कैटेगरी अलग बनाएंगे। ये जनरल पेपर है जो हमारे लिए और अदर कैंडिडेट्स के लिए भी रहेगा।
ओके, और इसके बाद जो पार्ट फोर्थ, ये सारे इसी में शामिल हो जाएंगे। नो, पार्ट फोर्थ जो रहेगा हमारा सब्जेक्टिव पेपर रहेगा और इसको हम दूसरे तरीके से पढ़ेंगे। एक कैटेगरी ये बना लेंगे और एक कैटेगरी ये बना लेंगे। इसको हम सुबह पढ़ेंगे, इसको हम शाम पढ़ेंगे और डेली एक लेक्चर दोनों topic पर दोनों कैटेगरी पर अलग-अलग करेंगे तो धीरे-धीरे हमारा जो सिलेबस है वो कवर हो पाएगा, है ना। फिर इसके बाद हम इंटरव्यू के लिए अलग से तैयारी करेंगे जब हमारा टेस्ट पेपर कंप्लीट हो जाएगा। Okay, so let start the detailed analysis. ये तो एक पैटर्न है जस्ट, देखते हैं हमें इसमें कौन-कौन से topic मेंशन किए गए हैं, कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी हैं। तो यदि हम बात करें हमारे जनरल पेपर की, तो हमें लैंग्वेजेस को करना है दोनों लैंग्वेज में, चाहे वो लैंग्वेज का पेडागोजी की बात हो चाहे ग्रामर की बात हो। सॉरी, इसमें पेडागोजी नहीं दी है हमें, क्या केवल कॉम्प्रिहेंशन, वोकैब, वर्ड पावर लिखा हुआ है एंड ग्रामर एंड उसके यूजेस को ध्यान रखना है। तो ग्रामर तो हमारा सब्जेक्टिव पेपर से भी क्लियर हो जाएगा क्योंकि हमारे सब्जेक्ट पेपर में भी बहुत सारी इंग्लिश ग्रामर है। हमें यहाँ पर हिंदी ग्रामर पर भी ध्यान देना होगा। सो टेन टेन मार्क्स का आएगा दोनों। अब यदि बात करें हम इसकी ट्वेंटी मार्क्स के टोटल इसकी, तो इसमें जनरल अवेयरनेस है। यदि हम वीकली जो है करंट अफेयर्स या जनरल नॉलेज की एक वीडियो देखेंगे तो भी हमारा क्लियर हो पाएगा। इसमें current affairs and general awareness दोनों हैं। फिर इसके बात करते हैं रीजनिंग की, तो ये छोटे-छोटे topic हैं जो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं और बहुत कम इनका अब जो है वेटेज भी है, तो इस बात की अच्छी ये अच्छी चीज़ है। तो रीजनिंग इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा, हम इसको धीरे से कवर कर सकते हैं, आराम से कवर कर सकते हैं। बात करें यदि कंप्यूटर लिटरेसी की, तो ये भी सेम topic है, इस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना मोस्ट ऑफ द टाइम उन टॉपिक्स पर दें जो एक बहुत हाई वेटेज लेकर चलते हैं, बहुत ज़्यादा एरिया कवर कर रहे हैं। ओके, तो हम बात करते हैं पेडागॉजी की, जो टोटल फोर्टी मार्क्स का कंप्लीट करने वाला है। सो इसमें हम एक एक topic को, for example concept of growth, maturation, development, principles, debates of development and development task, ये ओवरऑल जो है सी टेट के ही topic हैं, जहाँ पर जैसा सी टेट का सिलेबस दिया सेम पेडागोजी का topic यहाँ पर दिया। थोड़ा सा डिफ़िकल्टी लेवल अलग होगा, तो उसके अकॉर्डिंग हम जो है क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। नाउ अब देखते हैं आगे। So domains of development like physical, cognitive, socio economical, moral development and deviation in the development its implications. तो अपन को डेविएशंस भी देखना है भाई, वन बाय वन। हर एक व्यक्ति का जो है डेवलपमेंट का पेस एंड एरिया अलग अलग होता है, है ना। इसके अलग अलग आस्पेक्ट्स होते हैं जिनको इन्होंने डोमेन्स बोला है, है ना। Now understanding adolescence. Now adolescence जो है बहुत इंपॉर्टेंट पीरियड पीरियड होता है ग्रोथ ऑफ डेवलपमेंट में, है ना। तो यहाँ पर इसकी specific needs and challenges and implication for designing इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट, इसके लिए हम देखेंगे। And role of primary and secondary socialization agencies. तो सोशलाइजेशन में बिल्कुल स्पेसिफिक topic लिखा हुआ है, इसलिए हमें ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा। Ensuring home school and continuity. फिर ये हो गया हमारे लर्नर को समझने के लिए understanding the learner. Now understanding teacher teaching learning. अब टीचिंग से रिलेटेड पेडागॉजिकल इश्यूज हमारे सामने आएंगे, like theoretical perspective on learning, behaviourism, cognitivism और कंस्ट्रक्टिविज्म। अब लर्निंग को लेकर ये थे हमारे टॉपिक्स, डेवलपमेंट को लेकर ये है हमारे लर्निंग को लेकर बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जो थ्री टाइप्स ऑफ बिहेव मतलब साइकोलॉजी होती है, पर्सपेक्टिव्स होते हैं, उनको समझना पड़ेगा। बिहेवियरिज्म, कॉग्निटिव कॉग्निटिविज्म एंड कंस्ट्रक्टिविज्म, ये अलग अलग है, व्यवहारवादी है ना, और रचनावादी, और फिर इसके अलावा संज्ञान से संबंधित। तो इनको हम डिस्कस करेंगे ना। Their implica references to their implication. तो हर एक का, जैसे बात करें थी रोल रोल ऑफ टीचर क्या होता है, जैसे बिहेवियरिज्म को हम पढ़ रहे हैं तो उसमें टीचर का रोल क्या हो सकता है, टीचर के लिए कुछ इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, इससे हम टीचर जो है क्या सीख सकता है क्लासरूम के लिए, एक लर्नर को हम कैसे हैंडल कर सकते हैं या लर्नर क्या सीख सकता है इस थ्योरी से या इस तरह के पर्सपेक्टिव से। Now nature of teacher student relationship, choice of teaching methods, इसी के बेस पर हम अलग अलग तरह के टीचिंग मेथड्स को ऑप्ट कर सकते हैं। Classroom environment, understanding of discipline, power and factors affecting learning and their implications for, और भी चीज़ें हैं, factor affecting their implications of designing classroom instructions. कभी कभी हमारे क्लासरूम इंस्ट्रक्शंस इनकी वजह से अफेक्ट भी होते हैं, तो इस पर भी हमें जो है इम्प्लीकेशंस इसको देखना पड़ेगा। Planning student activities and creating learning space in school. So these are some topics. और यदि अब हम बात करें आगे तो planning and organisation of teaching learning, तो आपको लेसन प्लान आपने पढ़ा होगा, उसी से रिलेटेड बहुत सारी करिकुलम पढ़ा होगा आपने, तो इनसे संबंधित कुछ यहाँ पर टॉपिक्स दिए गए हैं। Planning and organisation of teaching learning. So first concept of syllabus and curriculum, जो आपने बीएड में अपना जो भी ग्रेज एजुकेशन का डिग्री किया है उसमें आपने इससे पढ़ा होगा तो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा। Now over hidden curriculum, sorry over and hidden curriculum, ये अलग अलग करिकुलम के टाइप्स हैं। Now principles of curriculum organisation, जब हम प्रिंसिपल जब हम करिकुलम बनाते हैं तो हमें कौन कौन से प्रिंसिपल्स को फॉलो करना पड़ता है, है ना। Now competency based education and experiential experiential learning, इसके बारे में बताना है। इंस्टीट्यूशनल प्लान्स, हम बहुत सारे प्लान्स भी बनाते हैं, like year plan, unit plan, lesson plan. इन प्लान्स को समझेंगे, उनमें डिफरेंसेस समझेंगे, उनसे जुड़ी सारी बातों को। Now instructional material and resources, information communication technology, ICT भी आपने बीएड में पढ़ा होगा for teaching learning. Okay, evaluation purpose types, तो एवेल्यूशन का यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके purpose, types, limitations, continuous and comprehensive evaluation, ये बहुत इंपॉर्टेंट topic रहता है सीसी, है ना। Now characteristics of good tool और गुड एवेल्यूशन, तो ये हम समझेंगे। फिर उसके बाद करें यदि असेसमेंट ऑफ, ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं तो इनको भी ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है, like assessment of learning, assessment for learning and assessment as learning, meaning, purpose and consideration in planning each. Now enhancing teaching learning process, teaching learning process करने के लिए classroom observation, feedback and reflections, इनको पढ़ेंगे। ये हमारे पेपर वन में हम इसको डालेंगे या एक कैटेगरी बना लेंगे, उसको एक तरफ डालेंगे, तो ये फर्स्ट कैटेगरी में आएगा। Dialogue as a means of constructivist teaching, dialogue को कैसे हम कंस्ट्रक्टिविस्ट टीचिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। नाउ छः क्वेश्चन आपको आएंगे नेक्स्ट लेवल से। So creating a conduct conductive sorry conducive learning environment. So the concept of diversity, disability, inclusion, ये भी हमारी क्लास का, हमारी पेडागोजी का एक इम्पॉर्टेंट topic होता है inclusion. Implication of disability as a social social construct and types of disability and their their identification and inventions. तो डिसेबिलिटीज़ भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है, बट हमें उसको फाइंड आउट करना है और उसको डील करना है। Now concept of school mental sorry school mental health, addressing the curative, preventive and promotive dimensions, ये तीन तरीके हो सकते हैं स्कूल मेंटल हेल्थ के से related. Of mental health for all student and staff, provisioning for guidance and counselling, guidance and counselling को समझना पड़ेगा यदि डिसेबिलिटी और डिसऑर्डर्स को पढ़ते हैं तो। Now developing school and community as a learning resources, और स्कूल को हमें इस एक आ, कहा जाए तो कम, एक कम्युनिटी और एक इंस्टीट्यूशन के फॉर्म में बनाना है कि हम वहाँ से कौन-कौन सी लर्निंग रिसोर्सेज इकट्ठा कर सकते हैं अपने क्लासरूम में ही, है ना। Now next topic जहाँ से हमको छः क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे, so school organisation, leadership and leadership. So यहाँ पर leader as reflective practitioner, team builder, initiator, coach, mentor, इनकी भी बात अपन करेंगे, है ना। क्लासरूम में हमें लीडरशिप को भी प्रमोट करना होता है। Perspective on school leadership, instructional, distributed, trans transformative, vision building, goal setting, creating a school development plan, using school process and Forums for strengthening teaching learning, annual calendar time, sorry calendar, timetable, parents teacher forum, school assembly, teacher development forum, using achievement data for improving teaching learning, school self assessment and improvement. So these are some topics. These are very different and, uh, new topics, uh, but यदि आपने थोड़ा भी यदि के वी एस किसी सेंट्रल स्कूल में टीचिंग भी की है तो थोड़ा सा भी आपको एक्सपीरियंस है तो ये आपको नए नहीं लग रहे होंगे, क्योंकि इंस्टीट्यूशन से जुड़े ही टॉपिक्स हैं। Now creating partnership with community, industry, other neighbouring schools, higher education institution, forming learning communities. So ये हो जाएगा हमारा टोटल सिक्स क्वेश्चन इस topic से आएंगे। Now perspective in education, so role of school in achieving aims of education, तो स्कूल का रोल क्या हो सकता है भाई। एन ई पी 2022, ये भी हमारा एक नया topic ऐड हुआ है। करिकुलम पेडागोजी इन स्कूल में अकॉर्डिंग टू 22 किस तरह का करिकुलम एंड पेडागोजी होना चाहिए। And holistic and integrated learning क्या है, equitable and inclusive education, learning for और किस ये किस तरह का कैंपेन है, लर्निंग फॉर ऑल से क्या मतलब है, competency based learning and education. Now guiding principle for child rights, protecting and provisioning rights for children to safe and secure school environment, right of children to free and compulsory education act. Now Act 2009. Okay, now historical studying the national policies in education with social references to school education, school curriculum principles, perspective, learning knowledge, curric-, curricular areas and school stage pedagogies, है ना। ये हमारा रहेगा पार्ट वन में, जितना अभी तक हमने सिलेबस डिस्कस किया है। ये तो लेंथी लग रहा है आपको, लेकिन ये पेडागोजी से अपन को लगभग फोर्टी मार्क्स का आएगा। अपने आप में थोड़ा सा लेंथी है, I know, but हम इसको कवर करेंगे तो धीरे धीरे सारी चीज़ें कवर हो पाएंगी। और पेडागोजी का ऐसा रहता है, आप एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से पढ़ते हैं तो सभी तरह के क्वेश्चन जो क्लियर हो जाते हैं। आप अपना मेंटालिटी एंड एटीट्यूड अच्छा बना लेते हैं अकॉर्डिंग टू the syllabus, तो आप जल्दी ही उनको सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड पार्ट रहेगा वो है हमारे स्पेसिफिक सब्जेक्ट का। तो हम KVS TGT English के लिए जो है स्पेसिफिक सब्जेक्ट को यहाँ पर पढ़ेंगे। सो चलिए हम क-, बात करते हैं उसकी। तो वो हम इस सिलेबस को हमने कंटिन्यूस उसी प्रोसेस में रखा है।
तो ये हमारा syllabus for post of TGT English के लिए, इसमें भी ज़्यादा नहीं है, सबसे ईजी सिलेबस आपका स्पेसिफिक सब्जेक्ट इज लैंग्वेज का है, है ना। आपको कुछ नहीं दिया है इसमें, सिक्स टू टेंथ क्लास तक का जो N C E R T books हैं इंग्लिश के, वो सारे के सारे इसमें दिए हुए हैं। कुछ काट काट भी दी है तो आपको देख करके करना है, कुछ जो चैप्टर्स हैं उनको हटाया भी है, पूरा का पूरा नहीं दिया है। Like who did Patrick's homework, the dog found himself a new master, ये सिक्स क्लास से है, पार्ट वन से। एंड नीचे वाला पैक्ड विद द सन, ये दूसरी बुक है सप्लीमेंट्री बुक, उससे लिया गया है सिक्स क्लास से ही। नाउ थ्री क्वेश्चन स्क्वेरल, ये सेवेंथ क्लास का है। एंड एलियन, ये भी सेवेंथ क्लास का। इस तरह से आपको टोटल टेंथ क्लास तक दिया हुआ है। The beast Christmas part one and how the camel got his hump part two. And फिर यदि बात करें तो ये नाइन्थ क्लास का the fun they had, the second of the sound of music, little girl, ये सारे जो हैं नाइन्थ क्लास के हैं। Ninth class chapter one sorry part one beehive का। फिर उसके बाद यदि बात करें तो यहाँ पर सप्लीमेंट्री बुक के बारे में कुछ अलग से नहीं दिया है, मे बी इसमें साथ में इंक्लूडेड हो, हाँ साथ में इंक्लूडेड है। एडवेंचर ऑफ टोटो, इस Ishwaran story teller, in the kingdom of fools, ये सारे जो हैं पार्ट टू कहा जाए तो मोमेंट के ये चैप्टर्स हैं, तो यहाँ पर दोनों बुक्स आपको इंक्लूड की गई हैं। फिर यहाँ पर ये अलग से topic दिया है टेंथ क्लास का। टेंथ क्लास में ये जो फर्स्ट बुक है first flight, a letter to God, Nelson Mandela, long walk to freedom, ये सारी छोटी छोटी जितनी भी स्टोरी है आपको देख करके पढ़ना है एक एक करके। सो इन पर हम one by one daily videos करेंगे, एक उस topic, एक उस कैटेगरी पर, एक इस कैटेगरी पर, तो हमारे दोनों पेपर का धीरे धीरे कम जो है भार कम होता जाएगा, है ना। इसमें भी जो है जो फीट विदाउट फुट प्रिंट, ये जो सेकंड पार्ट है इसका सप्लीमेंट्री बुक के तौर पर उसको भी इंक्लूड किया है। चलिए जो नेक्स्ट हमारा हमारे स्पेसिफिक सब्जेक्ट में जो नेक्स्ट पार्ट है इसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक तो लिटरेचर पोर्शन जिसमें हमें सिक्स्थ क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक के बुक्स को स्टडी करना है और उससे क्वेश्चन को करना है। लेकिन इसके साथ सेकंड जो पोर्शन दिया है वो ग्रामर का है। अब ग्रामर को हम यहाँ करेंगे, साथ ही साथ हमारा लैंग्वेज का जो वन पोर्शन है टेन मार्क वो भी क्लियर होता जाएगा, है ना, क्योंकि उसमें भी ग्रामर एंड वोकैब आना है। तो देखते हैं भाई, इसमें सबसे पहले डिटर्मिनर्स, लिंकिंग वर्ब, एडवर्ब, ज़्यादातर चीज़ें आपने पढ़ी होंगी। Now tense form, clauses, punctuation and adjectives, comparative and superlative forms, इनके डिग्रीज फॉर्म पढ़ना है। And then modal auxiliaries, modal auxiliary verbs होते हैं उनको, word order in sentence type and एक नया जो है वर्ड का ऑर्डर क्या होता है सेंटेंस में उसको समझना है। Reported speech, sequence of sentence sorry tenses, non finites verb like Infinitives, non finites में infinitive, gerund and participles and complex and compound sentences, sentences types हैं। फ्रेजल वर्ब हैं जो सबसे ज़्यादा परेशान करते हैं। फ्रेजल वर्ब के बाद prepositional phrases, prepositional phrases, cohesive device and punctuation, punctuation में semi colon, colon, dash, hyphen और parenthesis, parenthesis and use of brackets and exclamation mark. Grammar portion जो है बड़ी आसानी से, बहुत आसान तरीके से करेंगे। साथ ही हम जो topic पढ़ेंगे उसको हम अपनी क्विज़ के थ्रू जो है समझने की और बेहतर प्रयास करेंगे। आपको भी एक प्रॉपर टाइम मिल जाएगा इसको समझने का, उसके बाद क्विज को अटेंड करेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो ये है हमारा सिलेबस जिसको हमने डिस्कस किया, और क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली नोटिफिकेशन आपको वीडियोस का मिलता रहे, और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाके जो है चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारे नए topic के साथ, और हमारा आज का जो पार्ट वन का topic रहेगा उन्हीं में से हमारे किसी एक पर लेक्चर देखने को मिलेगा। So thank you for all.